तो देखें इंटर्मेडियर जीविग्यान केवल प्रस्पत है जीविग्यान में समय तीन गंटे सतर प्रसंद गंटी के साथ प्रारम के पंदर मिर्ट प्रिशाद्यों को प्रस्पत पढने के लिए निजायत है सभी प्रसंद निवार है आप सकता अपने पूश्टी मुख है प्रस्ट आता है प्राला जिसमें दिया गया है निम्रिखित में से कौन सा पूश्प नर जननंग का प्रत्विदी आंग करता है मनुसमें संतान का द्रण होता है सुकुरान के माप से अन्रान के माप से पिता के लिंग से तो सुकुरान के माप से होता है जेनेट्रिक इंजिनिरिंग का उप्योग होता है चिकिस्या में इनमें से दोनों में और किर्सी में इसमें से नहीं है तो जेनेट्रिक इसमें से कोई नहीं है Linux अगला question है Linux Linux जो परिस्थी अनुकरम को प्रारम करने में सच्चम है वास्तों में यह सहजीवी सहचार है तो क्या है Linux जो परिस्थी का अनुकरम को प्रारम करने में सच्चम वास्तों में सहजीवी सहचार है यह कवक और फॉंजाई है अति लगुत्तरी प्रस्ण है कलाइटे फेल्टा था टर्मर सिंड्रोम में कुर्शुत्रों की संख्या कितनी होती है तो इसमें जो है 21 और 23 की गर्णा की जाती है नर्जर्म कोश्का किस विवाजन दरा सुकाणों का निर्माड होता है तो नर्जर्म में ये बिशन द्वारा सुकाणों का निर्माड होता है तथा विवाजन भी होता है बिशन द्वारा प्राकर मातित कोईशका में गुर्षुत्रों की संख्या 146 मानी जाती है एंजाइम का नाम लिखे जो DNA अणु को खंडों में तोड़ देती है तो इससी एसकारवेट एंजाइम है जो अणु को खंडों में तोड़ देती है कारवन अगला है पुर्षन कारवन डाय अक्साइड का इस्थितिकरण करने के कारण पौधों को क्या करते है कारवन अक्साइड का इस्थितिकरण के कारण पौधों को क्या करते है तो पौधे जो है नाइट्रोजिनी करण के कारण भूम में आस्थाई उखते हैं तथा वह है नाइट्रोजिनी करण है उसे कहते हैं पच्छियों में लिंग निर्धान को अस्विस्ट कीजिए पच्छियों में लिंग निर्धान उनके जाती तथा पंसच के आधार पर होता है वार्षन अफिक द्रियने कुंडली मार्डल का सोच नावांकित कीजिए तो वार्षन द्वारा और किक द्वारा इनका निर्धारन प्रति अस्वर्दा के कुंडली से विभाजित किया जाता है जिसमें गोर्षों तो एक दूसरे पूछ से लगे हुए जुड़े होते हैं यह उनका नामानक्रित है चित्र है कुंडली उत्म मार्डल है और इस कुंडली में यह दूसरे से पुछ सुपू सटाय हुए बधे होते हैं कि अगला है कि फ्रेशन प्रतिर अच्छा क्या है प्रतिरच्छा प्रतिरोधक छम्ता प्रतिरच्छा मानों सरीर अपसो यह किसी जीवज़न तुमें बाहरी जिवानों से लगनी की जो छम्ता होती है या जो इंटिवाटिक मानों में दी जाती है वो प्रतिरच्छा का लाती है जिससे जैसे उदारण में बुखार आ गया और से बुखार को प्रतिरच्छा और सदिया को परियोग किया जाता है जिससे आई वे वाइरस को मारगी रखनी है आर्केटिक पौधा आम के पेड़ पर उग रहा आर्केटिक और आम के पेड़ के बीज़ प्रतिर के रिया को कैसे स्वेश्च करेंगे देखें आर्केटिक पौधा जिसको हम बिलरी पौधा भी काते हैं यह पौधा आम के पेड़ पीपल के पेड़ अन्य पेड़ उपर गिर कर अपनी जैविक किरियाएं उसी पेड़ के ऊपर रहकर पौड़ करता है और बारता उब्रिद्ध करता है तथा अपना विकास भी करता है और आगे बढ़ता जाता है ऐसी किरियाएं आर्कटिक कहलाती हैं और यह एक दूसरे से काफी संफर्क बनाए रखते हैं जिसे आर्कटिक के नाम से जाना जाता है जैविक अनकुरिया के तरीका का सच्छ निरूपित है दर्साइए जैविक अनकुरिया पादो और जंतों में समस्प्राणियों में जैविक अनकिरियाएं होती हैं जय से पाहाड hai नदी है शूरी है यह जैविक अनकुरियाए जयसे बारिशें होती है errors जल्ब भराओ होता है नदियों में शूरी की वाप्संत किरिया होता है और आस्मान से संचित होता है पिर यह जो है जैविक क्रियाएं मनुश्य तो पहुचती है इस तरह कि जैविक इनकुलिया का तरीका रीपित किया जाता है प्रसंग क्या पांच है लगु बिजानु धानी गुरु बिजानु धुन की बीच में तीन अंतर होते तीन अंतर लिखे लगु बिजानु धुनी में एक निशित कोशका में होते हैं जबकि यह गुण वाले एक निशित कोशका के द्वारा ही प्यादा होते हैं यह समान रूप में सिंखलाबित होते हैं जबकि यह समान रूप सिंखलाबिता नहीं होते हैं यह एक दूसरे से जो जुड़े होते हैं यह एक दूसरे से जुड़े नहीं होते हैं यह अगर की तरह पढ़ते हैं जबकि यह अस्थाई तो होते हैं तो लगुडग, लगवीजग में यही अंतर है दोनों में, गुरुबीजड़ा धानी और लगवीजदधानी में, हमारे समाज में लड़किया पैदा होने पर दोस्त के वर महिलाओं को दिया जाता है, बताएए कि यह सही क्यों नहीं है, यह प्रसन है, हमारे समाज में नियुक्ण कई पैद्धे होने पर आउरतों को दोस्तों देना वरे करनकि फ़ाबित होता है, क्योंकि माता पिता की गुरुव पर निर्धारित होने से यह जichen लिंग निर्धार होता है, त nib..... तता गरभाषी में होने वाली किरियाओं से निर्धार किया जाता है कि पुत्र होगा है इसलिए ये कथन जो है असत्य है एक संकर क्लास करते हुए मेडल को प्रवाविता का नियम की ब्याख्या कीजिए प्रसंख्या गह है प्रवाविता का नियम मेंडल ने दिया था प्रवाविता का नियम कीसे करते है जब प्रवाविता का नियम करते है तो जब किसी एक प्रवाविता का नियम करते है जैसे ब्याख्या में capital T और small T परियोग किया गया संकर कराया गया इन से आने वाली संताने capital T capital T पैदा हुई capital T small T इस तरह से परियोग होता है इसी को हम प्रुवाग्टा का नियम करते हैं DNA कुंडली की कौन से विशेश्था से वार्षन अकरक DNA ने semi-contrial रूप को कलपित करने में सवयोग किया जिनकी ब्याख्या के जिये तो यह हम DNA कुंडली में हमने और RNA दो कुंडलियां होती हैं तो हमें DNA कुंडली का बनन देना है Synchrogetive में समसुत्री विवाजन करते हैं समसुत्री विवाजन में आने वाले पर्थम देती तिती चतु लगभर एक ख़श्ट विवाजन होता है समसुत्री विवाजन जनेटिव की एक दूसरे से जुड़े होते हैं उनकी समय निर्धारण होती है और समय के निर्धारण के साथ साथ एक दूसरे से जुड़ कर जो है समसुत्री विवाजन को डिने में उत्पन होते हैं अगला कोस्चन है इसी तरह मलेरिया परजिवी का जीवन चक्र का सोच नामान चित्र लिखिए तो मलेरिया परजिवी जीवन चित्र लिखिए शबस्त हयां जख लिखिए गया हुआ जेल के अधिकता से कच्रे से मचर के काटने से लारवा जैसे सरें बनती हैं जो मानों शरीव में प्रवावित होती है और ये दूसरे से कि यह सरें जबनती हैं जिसमें लारवा हमारी माँस-प्रेश्ञाओं को निश्की करने में लग जाते हैं तथा ये धीरे-धीरे इनका प्रकूब पढ़ने से अजमी की मित्री हो सकती है जीवन चक्र इनका 24 घंटे प्रत्ति के दर से इनकी गती दू पॉइंट होती है जैविक जी विग्यान के अधन में ना संक्रामक रोगों को नियंतर करने में कीस परकार हमारी सायता की जाती देखी जैविक में संक्रामक रोग जैसे हैजा, तपेदिक, डेंगू, मलेरिया, टाइप 5 आधी होते है जिसमें कवव नाइन और हज़ा प्रुक संक्रामक रोग को नियंतर करने में कीस परकार हमारी सायता है जैविक जी विग्यान के अधन में जैविग्यान के अवसधियों के रोग में तथा सावधानिया परतने के रोग में तीसरा नियम का पालन करने में आदि हम करने से हम संक्रामक लोगों से बश सकते हैं इनके बाद आता है जब उबरक किस प्रकार से मिर्दा की उबरता को बढ़ाता है तो जब उबरक किस प्रकार मिर्दा की उबरक को बढ़ाता है जब उबरक जिसमें कास फूस गर के कच्छडे गोवर आदि एक गड़े खोद कर उसमें हम संचित करते हैं और वह जब सल कर सड़ जाता है तो एक मिथिन इसमें गैस निकलती और इससे जो है यह उत्पन होता है और यह खेतों में परियुक कियी जाती है बैकलो आईरस क्या है तिप्रे लिके प्रतिबन जैविक पदो की का उपियोग पारजीवी परिंतर्व से आप क्या समझते है सीथ निस्क्रियता और ग्रिस्म निस्क्रियता क्या जानते हैं बाइसक्वी अंतुरोती मनुष के नर्थ जननन का सजीद बर्ण सुक्रान कहां संचित होता है कुछ पाद्वी में लगब्रीज का सचित बर्ण आनुवन सी कूट क्याइज की विसेशता है मेंडर के पितिक्रण का नियम अनकुलन की परिभासा भगवली छेत में जाती ठकी के परमुकारण आदी कोस्टन है समय के अभाव में अईन कोस्टनों को आप पल दिजी और समय के अभाव में देखते वे आगे जिस्चित अधिन देंगे अभाव में जापवली छेंगे